Hello viewers, welcome to our channel Worldeez Academy. हम लोग आज के इस क्लास में, जो कि मेरा क्लास नंबर बेसिकली यहाँ पर थर्टीन होगा, <clears throat> Relation and function वाले चैप्टर में हम लोग डिस्कस करते हुए जो है types of function में पहुँच गए थे। और types of function में जो <clears throat> अभी होगा मेरा वो सिग्नम फंक्शन तक हमने पिछले क्लास में जो है वो करा दिया। तो अब जो अभी जो होगा बेसिकली इस क्लास में वो होगा, वो एट्थ नंबर था, ये नाइन नंबर होगा, ठीक है, नाइन्थ नंबर होगा टाइप ऑफ फंक्शन में, और ये होगा ग्रेटर इंटीजर फंक्शन, ठीक है, greater integer function, greater integer function. और ग्रेटर इंटीजर फंक्शन को जो है हम लोग फ्लोर फंक्शन भी कहते हैं, ठीक है, इसको हम लोग फ्लोर फंक्शन भी कहते हैं, फ्लोर फंक्शन, ठीक है। इसका नाम फ्लोर फंक्शन <clears throat> पड़ा और इसको जो है हम लोग ग्रेटर इंटीजर फंक्शन भी कहते हैं, ठीक है। तो इसका दो नाम है, ग्रेटर इंटीजर फंक्शन सबसे पहला और दूसरा है फ्लोर फंक्शन। तो इसको दो नामों से जाना जाता है, ठीक है। ग्रेटर इंटीजर फंक्शन कहते किसको हैं या इसको डिनोट कैसे करते हैं, सबसे पहले हम लोग इस पर चर्चा कर लें, ठीक है, किसको जो है डिनोट कैसे किया जाता है। तो इसको जो डिनोट किया जाता है वो बेसिकली मैं यहाँ पर लिखूँ सबसे पहले कि इट इज डिनोटेड एज, इसको हम लोग डिनोट करते हैं इस तरह से, ठीक है, इस तरह से करते हैं। और नहीं तो ये चूँकि फ्लोर फंक्शन है तो हम लोग इसको फ्लोर में हम लोग इस तरह से डाल देते हैं, इस तरह से फ्लोर में, सॉरी यहाँ ये नहीं होगा, हाँ इस तरह से, ठीक है। तो इसको दो तरह से हम बेसिकली इसको डिनोट करते हैं, एक तो वो हो गया और जो बड़ी ब्रैकेट होता है उस टाइप से, और नहीं तो इसको हम लोग इस तरह से, चूँकि फ्लोर है तो फ्लोर यानी कि नीचे में इस तरह से रहेगा और ऊपर में जो है वो खाली रहेगा, इसको हम लोग फ्लोर फंक्शन कहते हैं, ठीक है। अगर इसका डेफिनेशन को देखें तो इट इज़ डिफाइंड एज, हाँ it is defined as, it is defined as, इसको हम लोग डिफाइंड इस तरह से करते हैं, it is defined as greater integer, ठीक है, greater integer less than, less than और इक्वल टू, ठीक है, equal to greater than less, यानी कि वो जो है ना वो लेस होगा और नहीं तो ये इक्वल टू होगा, ठीक है। अब इस डेफिनेशन का मीनिंग क्या है वो हम लोग सबसे पहले समझेंगे यहाँ पर, ठीक है।
तो आ, जैसे कि x है कोई भी एलिमेंट, तो इज इक्वल टू एक्स, पहले सबसे पहले यहाँ लिख देता हूँ मैं, हाँ आ, वो जो है जैसे कि कोई अगर x है तो ग्रेटर इंटीजर फंक्शन जो है वो मेरा ये कह रहा है कि ग्रेटर इंटीजर फंक्शन में कोई भी इंटीजर क्यों ना हो, कुछ भी हम क्यों ना डाल दें उस फंक्शन में। बेसिकली यहाँ पर अगर एग्जांपल के तौर पर अगर हम लोग देखें तो ये f x is equal to इस तरह से होता है, ठीक है, f x is equal to इस तरह से होता है। आप उसको जो है इस तरह से भी डाल सकते हैं, फ्लोर फंक्शन है चूंकि ये, तो यहाँ पर जो है आप कुछ भी वैल्यूज़ का क्यों ना ले लें, x का कुछ भी वैल्यू यहाँ पर क्यों ना ले लें, उसका जो वैल्यू होगा वो एक इंटीजर ही आएगा, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पर 1.2 भी ले सकते हैं, 1.5 भी ले सकते हैं और 1.7 भी ले सकते हैं, लेकिन इसका जो मेरा रेंज आएगा यानी कि इसका जो मेरा आउटपुट आएगा, ठीक है, तो वहाँ पर उसका जो आउटपुट जो आएगा मेरा वो बेसिकली एक इंटीजर ही आएगा, उसको छोड़ करके यहाँ पर कुछ आने वाला नहीं है। इसीलिए इसको कहा गया है बेसिकली ग्रेटर इंटीजर फंक्शन। ये एक इंटीजर फंक्शन है, ठीक है। यहाँ पर जो हम इनपुट इसमें कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है, इनपुट हम इसमें इस फंक्शन में यहाँ पर कुछ भी डाल सकते हैं, लेकिन जो मेरा रेंज आएगा या फिर या हम कह सकते हैं कि जो मेरा आउटपुट आएगा वो बेसिकली आउटपुट जो है इस फंक्शन का वो केवल और केवल इंटीजर ही होगा और कुछ नहीं होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम लोग देखें कि आ, तो इस तरह से जैसे है, ठीक है, तो वन है, तो अगर हम फंक्शन के अंदर में अगर हम लोग वन अगर रख दें तो ये जो है हमको वन देता है। फंक्शन के अंदर में अगर हम लोग वन रख दें तो हम ये हमको जो है आउटपुट कितना देता है, वन देता है। अगर हम लोग यहाँ पर अगर हम लोग 1.2 को रख दें, 1.2 को, तो इसके डेफिनेशन में कहा गया है कि ग्रेटर इंटीजर लेस देन और इक्वल टू, ठीक है, तो 1.2 है। अगर हम लोग नंबर लाइन में अगर हम लोग देखें तो ये हो गया जीरो, ये हो गया वन, ये हो गया टू, ठीक है, और 1.2 हो गया तो यानी कि ये जो आ, नंबर है वो कुछ यहाँ पर ये लाई करेगा, ठीक है, 1.2 ये मेरा यहाँ पर लाई करेगा 1.2। तो कहा गया है कि लेस देन और इक्वल टू, तो यहाँ है 1.2, तो 1.2 से जस्ट छोटा इंटीजर कौन सा है, ठीक है, 1.2 है अगर, तो 1.2 से जस्ट छोटा इंटीजर कौन सा है, तो आप सभी को पता है कि 1.2 से जस्ट छोटा इंटीजर जो है वो 1 है, क्योंकि यहाँ पर कहा गया है कि लेस देन, ठीक है, तो ये 1.2 से जस्ट छोटा इंटीजर जो है वो 1 है और इसलिए इसका भी जो वैल्यू होगा वो 1 ही होगा। इसी तरह से अब आप लोग यहाँ से सोच सकते हैं कि अगर हम यहाँ पर अगर 1.9 भी अगर रख दें तो उसका भी वैल्यू यहाँ पर 1 ही होगा और कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि 1.9 भी अगर है तो 1.9 जो है वो यहाँ पर होगा और इससे जस्ट छोटा इंटीजर कौन सा है, तो इससे जस्ट छोटा जो है वो 1 ही है इंटीजर, तो इसीलिए जो है ये 1 ही हो जाएगा। अगर यहाँ पर अगर एग्जैक्ट अगर 2 अगर आ जाए तो हम कह सकते हैं कि हाँ इसका वैल्यू जो है वो 2 हो जाएगा, क्योंकि ये 2 है तो 2 का 2 हो जाएगा, ठीक है।
कहा गया है कि लेस देन और इक्वल टू, तो इक्वल टू कब देगा ये, जब मेरा ये पूरा का पूरा क्या रहेगा, इंटीजर के फॉर्म में रहेगा, वन रहेगा, टू रहेगा, माइनस वन रहेगा, माइनस टू रहेगा, ठीक है, जीरो रहेगा, तो उस कंडीशन में ये जो है जीरो वन टू ये आउटपुट निकलेगा, ठीक है। लेकिन अगर वो माइनस, सॉरी, अगर वो 1.2 या 1.9 अगर रहता है तो उसे जस्ट छोटा इंटीजर कौन सा होगा वही उसका आउटपुट होगा, ठीक है। अगर 1.9 है उसका जस्ट छोटा आउटपुट यानी कि 1 होगा और उसका आउटपुट जो है कुछ नहीं बल्कि केवल 1 ही होने वाला है यहाँ पर, ठीक है। 2 अगर होगा तो ये केवल और केवल 2 होने वाला है, ठीक है। और इस तरह से हम लोग कई ढेर सारा एग्जाम्पल हम यहाँ से देख सकते हैं। सपोज कि अगर हम लोग यहाँ पर अगर ले लें minus one point two, minus one point two, तो माइनस वन पॉइंट टू से जस्ट छोटा इंटीजर हमको लेना है। जैसे कि यहाँ पर ये माइनस वन होगा, यहाँ पर ये माइनस टू होगा, ठीक है। तो माइनस वन पॉइंट टू पहले लाई, यहाँ पर नंबर लाइन पे जो है ना ये लाई कहाँ करेगा, तो माइनस वन पॉइंट टू जो है आप कहेंगे कि ये कहाँ पर लाई करेगा, ठीक है। तो फिर यहाँ से जो है आप सभी को, आ, यहाँ से आप, आप, आपको यहाँ से जो है वो आपको पता होगा कि माइनस वन पॉइंट टू जो है वो यहाँ पर लाई करेगा, ठीक है। और इसे जस्ट छोटा इंटीजर कहाँ पर होगा, तो आप सभी बोलेंगे कि नहीं यहाँ पर है, तो इसे जस्ट छोटा इंटीजर जो है वो माइनस टू होगा, तो यहाँ पर इसका जो आउटपुट होगा वो कुछ नहीं बल्कि एक माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से अगर इसका हम लोग डोमेन या रेंज अगर देखने का अगर कोशिश करें, तो जैसे कि इसका अगर डोमेन अगर देखेंगे, डोमेन ऑफ फंक्शन, ठीक है, तो डोमेन ऑफ फंक्शन जो है यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर आप x का वैल्यू कुछ भी डाल सकते हैं, ये मेरा माइनस में हो सकता है, प्लस में हो सकता है, जीरो हो सकता है, और कुछ भी 1.2 हो सकता है, डेसिमल में हो सकता है, कैसे भी करके हो सकता है, ये सारा कुछ हो सकता है। यानी कि ये इसका जो डोमेन होगा वो पूरा का पूरा रियल नंबर होगा, ये पूरा का पूरा क्या होगा, रियल नंबर होगा। और अगर इसी फंक्शन का अगर हम लोग रेंज अगर देख रहे हैं मेरे भाई, अगर इसका रेंज अगर हम लोग देख लें, रेंज का क्या होगा फंक्शन का, तो आप कुछ भी यहाँ पर डाल दीजिए, जो ये जो आएगा ना ये मेरा कुछ नहीं बल्कि क्या आएगा, एक इंटीजर ही आएगा, ठीक है। कुछ भी डाल के आप देख ले तो ये कुछ नहीं आएगा, केवल जो है केवल है वो एक मेरा इंटीजर ही आएगा, यानी कि जेड, ठीक है। तो इंटीजर को हम लोग जेड से नोट करते हैं, ठीक है। तो यानी कि ये हो गया इसका डोमेन, इसका रेंज, और इसके इसका डेफिनेशन में ये कहा गया है कि लेस देन और इक्वल टू, नाम है इसका ग्रेटर इंटीजर फंक्शन, नाम है इसका ग्रेटर इंटीजर फंक्शन, लेकिन डेफिनेशन जो है उसे जस्ट उल्टा दिया गया है कि लेस देन और इक्वल टू, इसका जो ये आउटपुट जो आएगा वो उससे छोटा ही आएगा। जैसे कि 1.2 है तो 1.2 से जस्ट छोटा, 1.9 है तो 1.9 से जस्ट छोटा वाला इंटीजर, 2 है तो 2 तो 2 इंटीजर ही है, और माइनस वन पॉइंट टू है तो उसे जस्ट छोटा वाला इंटीजर जो कि माइनस टू होगा, और यहाँ पर ये माइनस टू आ जाएगा। तो सबसे पहला जो आपका वर्क होगा वो इसको सबसे पहले आप नोट कीजिए, इसके बाद हम लोग जो है ग्राफ का और चले, ठीक है। तो चलिए चलिए क्लियर हो गया, तो इसको मेरे ख्याल से आप लोग नोट भी कर लिए होंगे, और इसका जो है सबसे पहले हम लोग ग्राफ को देख लें।
चलिए कोशिश करते हैं कि यहाँ पर जो है वो मेरा ग्राफ अट जाएगा, देखते हैं कोशिश करके कि अटता है या नहीं, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस इस तरह से हम लोग मान करके सबसे पहले हम लोग चलते हैं, और मैं इसको भी रब कर देता हूँ डोमेन और रेंज को, ठीक है। यहाँ से आप इस तरह से जो है आ, कर सकते हैं कि ये एक्स एक्सिस है और यहाँ पर ये न्यूमेरिक इसका है एक्स डैश, और यहाँ पर ये आप जानते हैं कि minus one, minus two, minus three, minus four इस तरह से होता है। यहाँ भी ये minus one, minus two, minus three, minus four, minus five इस तरह से, और यहाँ ये भी है जो one two three four five इस तरह से, ठीक है। अब अगर इसका अगर हम लोग ग्राफ अगर देखें ग्रेटर इंटीजर फंक्शन का अगर बेसिकली, तो यहाँ पर तो मेरा कुछ तो कुछ ना कुछ तो है ही बेसिकली। अगर हम वन रखते हैं तो हमको वन मिलता है, ठीक है, यानी कि वन पर जो है ये हमको बिल्कुल वन देगा यहाँ पर ये, तो वन पर ये हमको इस तरह से कुछ वन दे दिया, सही है। अगर हम लोग वन पॉइंट टू रखें तो भी हमको वन दिया। अब वन पॉइंट टू रखने का मतलब है कि यहाँ पर रखेंगे, ठीक है, इस पोजीशन पर हम लोग रखेंगे वन पॉइंट टू को, और या, ये है मेरा वन और ये है मेरा वन पॉइंट टू, सपोज करिए इस तरह से है ना, एज्यूम करिए, तो वन पॉइंट टू का भी जो वैल्यू है वो मेरा चूँकि वन ही है, तो ये वैल्यू भी हमको जो है इसी पॉइंट पर मिलने वाला है। उसी तरह से हम वन पॉइंट फाइव रख दें, वन पॉइंट नाइन रख दें, सबका वैल्यू जो है हमको वन ही मिलने वाला है। तो हम यहाँ पर कुछ भी वैल्यू हम क्यों ना लेकर के चलें, सबका जो मेरा आएगा वो मेरा वन ही आएगा, ठीक है, वो मेरा वन ही आने वाला है और कुछ नहीं आने वाला है, यानी कि ये इस तरह से होगा, ठीक है। अब जैसे ही इसमें हम एग्जैक्ट टू रखें तो हमको भी टू मिल गया, यानी कि जैसे इसको हम टू रखें तो ये हमको जो है, ये हमको यहाँ पे इस तरह से टू मिल गया, ठीक है। यानी कि टू पर हमको वन नहीं मिला, यानी कि टू पर ये वन वाला स्थान जो है ये मेरा खाली रह गया, टू पर मेरा वन वाला जो स्थान है ये मेरा खाली रह गया, लेकिन इसी के सीध में यहाँ पर ये टू से टू मिल गया, ठीक है। अब अगर इसके और अगर हम लोग आगे अगर बात करें तो सपोज कि अगर हम लोग यहाँ पे आ, हाँ समझ के हम लोग बनाते हैं ना, फिर यहाँ से टू में रखे तो टू मिला, ठीक है। अब टू से अगर कोई भी अगर बड़ा वैल्यू अगर हम लोग रखते हैं, जैसे कि two point one, two point two, तो वो हमको क्या देगा, टू ही देगा, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पर अगर टू पॉइंट टू भी रख देते हैं ना, तो इसका ग्रेटर इंटीजर फंक्शन जो है वो मेरा टू ही आएगा, क्योंकि दो पॉइंट दो से जस्ट छोटा इंटीजर, जस्ट लेस देन, तो वो मेरा टू ही आएगा। तो यानी कि वो क्या होगा, मेरा टू होगा। तो अगर दो से दो में हम अगर यहाँ पर कोई भी वैल्यू अगर हम यहाँ पर रख देते हैं, दो पर कोई भी वैल्यू अगर टू और थ्री के बीच में, तो उसका जो मेरा रिजल्ट जो आना है, यानी कि उसका जो मेरा आउटपुट जो आना है वो मेरा दो ही आएगा। तो यानी कि दो पर जो है वो सारा का सारा वैल्यू जो है वो मेरा दो मिल रहा है।
लेकिन तीन पर जैसे ही जाते हैं तो तीन का जो ग्रेटर इंटीजर फंक्शन का जो वैल्यू होगा वो मेरा क्या होगा, तीन होगा। तो इसको इसको हम लोग यहाँ पर इस तरह से कुछ सर्कल बना देते हैं, यानी कि तीन पर क्या है मेरा, तीन है। तीन पर मेरा दो नहीं मिला, तीन पर मेरा दो नहीं मिला, इसलिए ये खाली रह गया। तीन अगर हम लोग रखते हैं फंक्शन में तो वो हमको दो नहीं देता है, इसलिए यहाँ तीन के सीध वाला जो स्थान था वो मेरा खाली रह गया और तीन में हमको तीन दे दिया, ठीक है। अब तीन से कोई भी बड़ा वैल्यू आप अगर ले लें तो आपको तीन ही मिलेगा। तो अगर हम 3.1 ले रहे हैं तो भी हमको थ्री मिल रहा है, 3.5 ले रहे हैं तो भी हमको थ्री मिल रहा है, 3.9 ले रहे हैं तो भी हमको जो है वो थ्री ही मिल रहा है, कुछ और नहीं, इसलिए ये जो है इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। तो अगर यहाँ से अगर आप इतना सा पहले आप समझिए, इसके बाद जो है अगर हम लोग नेगेटिव में अगर चले आएँ तो वो भी समझना चूँकि बहुत मुश्किल नहीं होगा, चूँकि बहुत ईजी होगा और मेरे ख्याल से। अगर हम लोग यहाँ पर अगर 0.5 रखें, सपोज दैट के फंक्शन में वैल्यू जो है वो हम अगर 0.5 रखें तो ये हमको क्या देगा कि जस्ट छोटा वैल्यू, जस्ट छोटा इंटीजर, यानी कि जीरो देगा, यानी कि 0.5 पर जो है ये हमको जीरो देता है। अगर हम यहाँ पर अगर x का वैल्यू कर लेकर के चलते हैं तो हमको जो y का जो वैल्यू है, बेसिकली y का जो मेरा वैल्यू है यहाँ पर, वो मेरा क्या देगा, <laughs> y का वैल्यू मेरा जीरो रहता है, तो y का वैल्यू भी मेरा यहाँ पर जीरो है, यानी कि यहीं पर रह जाएगा ये, ठीक है। उसी तरह से कुछ भी हम अगर लेकर के चले तो वो यहीं पर रह जाना है, इस तरह से वो जो है ना वो यहीं पर रह जाना है, यानी कि हम लोग कुछ भी इसका वैल्यू हम लोग ले लें, ये जो है यहीं पर ये रह जाएगा, ठीक है, ये चीज़ जो है ये यहीं पर रह जाएगा, ठीक है। और जैसे ही इसका वन हम लोग लेंगे तो वन पर इसका वैल्यू जो है वो वन आ जाता है, यानी कि यहाँ पर ये जो है ये एक सर्कल के रूप में ही ये रह जाएगा और कुछ नहीं। तो ये चूंकि इस तरह से हम लोग इसको ज़रा सा ज्वाइन कर देते हैं ताकि ये जो है मना देखने में जो है ना वो ठीक लगे, तो इस तरह से हम लोग इसको जो है ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। अगर हम लोग आगे की बात करें, यानी कि हम लोग अगर नेगेटिव की बात करें तो वो भी बहुत मुश्किल नहीं होगा, चूँकि अगर हम लोग माइनस वन पर अगर हम लोग देखें, ठीक है, माइनस वन पर हम अगर हम लोग देखें तो माइनस वन पर जो है इसका वैल्यू वो माइनस वन ही रहता है। तो माइनस वन पर इसका वैल्यू जो है वो कहीं नहीं बल्कि ये माइनस वन पर रहेगा, ये यहाँ पर रहेगा, ओके। और अगर हम लोग माइनस वन से कोई भी छोटा वैल्यू, माइनस वन से कोई भी छोटा वैल्यू अगर हम लोग रखेंगे तो वो कुछ और नहीं बल्कि वो माइनस वन ही आ, नहीं, हाँ माइनस वन ही आएगा, ठीक है। माइनस वन से यहाँ पर कोई भी अगर छोटा वैल्यू अगर हम अगर हम लोग रखते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो वो मेरा जस्ट छोटा इंटीजर ढूंढता है वो मेरा, और वो मेरा माइनस वन के ही इक्वल टू आ जाएगा, ठीक है, माइनस वन के ही इक्वल टू वो मेरा आ जाएगा।
तो यानी कि यहाँ से जो है ये इस तरह से कुछ हो जाएगा कि ये माइनस वन है तो ये इस तरह से इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। फिर उसी तरह से अगर हम लोग देखें तो जैसे ही माइनस वन रखेंगे तो वहाँ पर माइनस टू का जो वैल्यू है वो रह जाएगा मेरा खाली, और इसके बाद जो है यहाँ तक ये वैल्यू दौड़ा चला आएगा, ठीक है। और फिर हम देखेंगे कि माइनस टू पर जो है इसका वैल्यू हमको माइनस टू ही मिलता है। उसी तरह से माइनस थ्री पर जो है इसका वैल्यू हमको माइनस थ्री ही मिलता है, ठीक है, माइनस थ्री ही मिलता है। और माइनस थ्री से कोई भी छोटा अगर वैल्यू अगर हम ले लें तो वो हमको माइनस थ्री ही देगा चूँकि, तो ये यहाँ पर इस तरह से रह जाएगा। अब इसको देखने के लिए चूँकि ये देखने में चूँकि थोड़ा सा ठीक लगे तो इसको थोड़ा सा हम थोड़ा सा ज्वाइंट कर दें, ठीक है। और यहाँ पर भी ये चूँकि जो है ना ये इस तरह से ही ज्वाइंट है, इस तरह से ही, ठीक है, ये ओवर लाइन में आपको नहीं दिखेगा इसलिए, ठीक है। तो ये जो ग्राफ है बेसिकली ये क्या है मेरा ग्रेटर इंटीजर फंक्शन का ग्राफ है। ये जो मेरा फंक्शन है ये मेरा क्या है, ग्रेटर इंटीजर फंक्शन का ग्राफ है, ठीक है। तो इस तरह से देख लीजिए, यहाँ पर ये गोल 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 इस तरह से आएगा, ठीक है, बड़ा अच्छा लगता है ये देखने में बेसिकली। और यहाँ पर जो ये खाली स्थान खाली स्थान खाली स्थान, सॉरी यहाँ पर भी ये रहेगा, खाली स्थान ही रहेगा बेसिकली। वो इसलिए रहेगा क्योंकि जैसे ही इसका वैल्यू जीरो रखते हैं तो ये वैल्यू जो है यहाँ पर ये जीरो ही आ जाता है, ठीक है। जीरो पर इसका वैल्यू जो है वो माइनस वन नहीं आता, इसलिए माइनस वन वाला स्थान जो है वो खाली रहेगा, और जीरो पर इसका वैल्यू जीरो ही आता है, इसलिए इसका वैल्यू जो है वो यहीं पर ये जो है ना ये थोड़ा सा राउंड हो जाएगा इस तरह से, ये हो गया, जीरो पर इसका वैल्यू जो है वो जीरो ही आएगा, ठीक है। तो ये बड़ा बढ़िया इसको जो है ना ये देखने में बड़ा सुंदर लगता है, तो इस सबसे पहले आप इसको नोट कर लीजिए इस तरह से, ठीक है, कि इसका जो ग्राफ है ग्रेटर इंटीजर फंक्शन का वो इस तरह से देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए नोट कीजिए इसको सबसे पहले। चलिए, तो चूंकि ये एक सीढ़ी नुमा आप देख रहे हैं, ये जो है एक स्टेप जैसे ये चल रहा है, ठीक है, सीढ़ी के जैसे ये चल रहा है, तो इसको जो है ना स्टेप फंक्शन भी आप कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? स्टेप फंक्शन। इसको आप जो है स्टेप फंक्शन भी कह सकते हैं, चूंकि एक सीढ़ी के तरह ये चल रहा है तब इसको स्टेप फंक्शन भी कह सकते हैं, ठीक है। चलिए चलिए इसको नोट कर लिए हैं। तो सबसे पहले जो है इसको मैं जगह जगह पर इसको पहले मैं रब कर दूं, क्योंकि क्या फ़ायदा बार बार उसी चीज़ को लिख करके और एक ही चीज़ को बार बार ये। चलिए अब जो डिस्कस करने वाले हैं वो बेसिकली टेन होगा, ठीक है। टेन नंबर फंक्शन में हम लोग आ चुके हैं और वो होगा स्मॉलेस्ट इंटीजर फंक्शन। हम लोग ग्रेटर देख लिए, अब हम लोग देखेंगे स्मॉलेस्ट।
ठीक है, स्मॉलेस्ट इंटीजर फंक्शन, और इसको जो है हम लोग सीलिंग फंक्शन भी कहते हैं। Ceiling function, ceiling function means हुआ सीलिंग, ठीक है, सीलिंग फंक्शन। तो इसको हम लोग जो है सीलिंग फंक्शन भी कहते हैं। इसीलिए जो है इसको दिखाने का तरीका जो होता है बेसिकली यहाँ पे मेरा आ, वो वो मेरा इस तरह से सीलिंग में केवल यहाँ पर इस तरह से दे देना है बस, ठीक है। हम लोग जो है फ्लोर फंक्शन में जो है केवल फ्लोर में दे रहे थे, यानी कि हम लोग इस तरह से दे रहे थे, ठीक है, इस तरह से दे रहे थे, वो हो गया मेरा फ्लोर फंक्शन, यानी कि ग्रेटर इंटीजर फंक्शन इस तरह से। और सीलिंग फंक्शन में हम लोग जो है इस तरह से देते हैं, ये हो गया मेरा सीलिंग फंक्शन। तो दोनों जो है वो अलग अलग अपने आप में हैं, ठीक है, वो डिफरेंट है अपने आप में। तो इस तरह से वो हो गया ग्रेटर इंटीजर फंक्शन और ये हो गया मेरा स्मॉलर स्मॉलेस्ट इंटीजर फंक्शन। और इसको डिनोट कैसे करते हैं, तो जैसे कि मैंने वहाँ पर किया, ठीक है। और इट इज डिफाइंड एज कि स्मॉलेस्ट इंटीजर, मैं इसको भी रब कर दूं, स्मॉलेस्ट इंटीजर ग्रेटर देन और इक्वल टू एक्स, ठीक है। जो मेरा इंटीजर होगा वो बेसिकली मेरा ग्रेटर देन होगा या फिर वो इक्वल टू एक्स होगा, ठीक है। आ, सबसे पहले मैं ग्राफ को रब करूँ, ठीक है। तो अगर अब इसका अगर चर्चा अगर करें हम लोग, तो इसमें क्या है कि it is defined as smallest integer greater than और इक्वल टू एक्स, ठीक है। इसका जो डेफिनेशन है वो क्या है कि जो मेरा फंक्शन में हम कुछ भी वैल्यू रख सकते हैं बेसिकली, उसको दिखाते हैं बेसिकली हम लोग इस तरह से, सीलिंग फंक्शन है चूँकि ये, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा कि हम लोग यहाँ पर एक्स का कुछ ही वैल्यू रख सकते हैं, लेकिन जो मेरा वैल्यू होगा वो मेरा ग्रेटर देन और इक्वल टू एक्स देगा। जैसे कि अगर हम लोग बात करें कि अगर हम लोग यहाँ पर ये वन रखें तो हमको वन मिलने वाला है, ठीक है। अगर यहाँ पर अगर हम लोग वन पॉइंट टू रख दें, ठीक है, तो जो ग्रेटर वैल्यू होगा यानी कि 1.2 से जो जस्ट बड़ा इंटीजर होगा, तो आप सभी जानते हैं कि 1.2 से जस्ट बड़ा इंटीजर सर वो 2 होता है, तो मेरा यहाँ पर ये वैल्यू जो है वो 2 मिलने वाला है। और अगर 1.3 को रखें तो उसी तरह से हमको 2 ही मिलेगा। अगर हम लोग यहाँ पर माइनस वन पॉइंट फाइव को अगर रख दें, ठीक है, तो 1.5 से जस्ट बड़ा इंटीजर कौन सा है, ठीक है, तो वो आप कहेंगे कि वो सर माइनस वन ही है, तो यहाँ पर ये जो है माइनस वन ही चूँकि हो जाएगा माइनस वन पॉइंट फाइव से, ठीक है। तो इस तरह से इसका जो है ना ये आ, एग्जाम्पल है कि वन अगर रखते हैं तो हमको वन मिलता है, टू रखते हैं तो हमको टू मिलता है। अगर हम लोग माइनस वन बाय फाइव रखते हैं तो उससे जस्ट बड़ा इंटीजर जो कि मेरा माइनस वन होगा तो वो आ जाएगा, ठीक है। अगर हम लोग जीरो रखते हैं तो हमको जीरो ही मिलता है, ठीक है। इस तरह से हम लोग अगर जीरो रखते हैं तो हमको जो है वो जीरो ही मिलता है, ठीक है। तो अगर अब इसको यहाँ से अगर हम लोग ग्राफ अगर देखें तो ग्राफ देखने से पहले जो है आप यहाँ से खुद बाय खुद आप यहाँ से इसका जो है डोमेन और रेंज को देख सकते हैं कि इसका डोमेन क्या होगा या फिर इसका रेंज क्या होगा, ठीक है। अगर इसके डोमेन और रेंज के बारे में अगर चर्चा अगर किया जाए तो डोमेन जो होगा, डोमेन ऑफ फंक्शन ये क्या होगा बेसिकली, तो डोमेन में देखिए कि आप कुछ भी रख सकते हैं, है ना, minus one by two, minus one by three, point में, डेसिमल में, जीरो, कुछ भी रख सकते हैं, यानी कि इसका जो डोमेन होगा वो कुछ नहीं, एक आर होगा, ठीक है। अगर हम लोग इसका अगर रेंज अगर देखें तो रेंज क्या होगा इस फंक्शन का, कि इसका भी रेंज देखिए वो केवल और केवल एक इंटीजर ही आ रहा है चूंकि, तो यानी कि ये इंटीजर जो है यानी कि ये जेड होगा, ठीक है। यानी कि इसका भी रेंज क्या होगा मेरा, जेड ही होगा। और अगर यहाँ से अगर इसका हम अगर ग्राफ अगर देखने का कोशिश करें तो ये ग्राफ भी जो है ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा यहाँ से, आप देखना। तो आप सबने देखा कि जीरो पर जो है वो वैल्यू क्या दिया मेरा, जीरो, यानी कि जीरो पर जो है ये कहीं नहीं जा रहा है, वो वहीं रह जा रहा है, जीरो पर मेरा इसका वैल्यू रह जा रहा है जीरो, ठीक है। अब अगर देखा जाए तो वन पर इसका वैल्यू रह जा रहा है वन, यानी कि वन पर जो है इसका वैल्यू चला जा रहा है मेरा वन, ठीक है। लेकिन यहाँ से आप देख सकते हैं कि वन पॉइंट अगर हम टू डालते हैं तो ये टू जा रहा है, ठीक है। अगर हम वन से थोड़ा सा भी अगर हम लोग बड़ा वैल्यू अगर लेने का कोशिश करते हैं तो वो मेरा जो है वो वन जाता है, यानी कि 1.2 सपोज that कि यहाँ पर होगा, इस, इस पॉइंट में 1.2 होगा इस पॉइंट में, और इसका जो रेंज है, इसका जो y का मान है वो मेरा यहाँ पर ये टू जा रहा है, ठीक है, ये मेरा यहाँ पर जा रहा है, मीन्स कि यहाँ पर खाली है और इस तरह से जा रहा है, ठीक है। वन पर जो है इसका वैल्यू मेरा टू नहीं आ रहा है, वन पर इसका वैल्यू मेरा वन आ रहा है, तो टू पर क्या रहेगा, खाली रहेगा। और ये ये मेरा इस तरह से करके जो है ये मेरा बढ़ जाता है। और फिर यहाँ पर अगर मैं ये दे दूँ कि टू पर जो है इसका वैल्यू मेरा टू ही आता है, और फिर जो है टू से जैसे ही हम लोग बढ़ते हैं, टू से थोड़ा सा वैल्यू टू पॉइंट वन या टू पॉइंट टू, तो इसका वैल्यू जो है ना एकाएक जो है ना वो थ्री पहुंच जाता है, और थ्री से जैसे ही बढ़ने पर इसका वैल्यू जो है वो मेरा थ्री पहुंच जाता है। फिर यहाँ से जो है वो फोर पे बढ़ने पर इसका वैल्यू जो है वो मेरा फोर पहुँच जाता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है इसका ग्राफ बनेगा वो उधर फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और यहाँ पर जो है ऐसा हो जाना है, क्योंकि वन से अगर हम थोड़ा सा भी अगर छोटा अगर वैल्यू अगर हम लोग ले रहे हैं, वन से थोड़ा सा भी अगर छोटा, ठीक है, जैसे कि वन पॉइंट टू नहीं ये तो मेरा बड़ा हो गया ना, आ, वन से छोटा यानी कि जैसे कि हम लोग ले रहे हैं जीरो पॉइंट एट, ठीक है, हम लोग क्या ले रहे हैं 0.8, तो 0.8 का मान क्या होगा, तो जस्ट छोटा इंटीजर यानी कि जो है वो जीरो ही होना है, ठीक है। तो हम लोग जीरो पॉइंट भी अगर लेते हैं तो उसका भी जो वैल्यू है वो मेरा जीरो ही आ रहा है, चूँकि एक्स का वैल्यू अगर हम लोग 0.8 भी ले रहे हैं तो भी, तो यानी कि हम लोग वन को तो टच नहीं कर रहे हैं, हम लोग वन को टच नहीं कर रहे हैं, ठीक है, और वन को हम लोग टच नहीं कर रहे हैं तब जो है इसका वैल्यू वो कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, तो ये मेरा जीरो जा रहा है। और आप सब देख रहे हैं कि इसका जीरो पर जो है इसका वन वैल्यू चूँकि नहीं आ रहा है, तो जीरो पर इसका जो है वो वन वैल्यू नहीं आ रहा है, जीरो पर इसका वैल्यू जो है मेरे भाई वो जीरो ही रह जा रहा है, ठीक है। तो ये यहाँ से हो गया। फिर इस तरह से अगर नेगेटिव में हम लोग देखें तो नेगेटिव में जो है इसका माइनस वन पर वैल्यू जो है वो माइनस वन ही आना है, माइनस टू पर जो है इसका वैल्यू ये माइनस टू ही आना है, ठीक है। फिर माइनस थ्री पर अगर हम लोग देखें तो माइनस थ्री पर इसका वैल्यू जो है वो माइनस थ्री ही आना है, ठीक है। और इस तरह से हम लोग जो है इसको देख रहे हैं कि बेसिकली ये यहाँ से आएगा, फिर इसको ज़रा सा हम अगर मिला दें ताकि ये देखने में ठीक लगे, तो इसका जॉइंट जो है वो कुछ इस तरह से ठीक होगा, और यहाँ भी चूँकि ये इस तरह से ही है, और फिर यहाँ पर ये पूरा कलर हो जाएगा, चूँकि जीरो से हम अगर कुछ भी अगर वैल्यू ले रहे हैं तो वहाँ फिर ये जो वैल्यू है वो मेरा आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग माइनस वन अगर ले रहे हैं तो माइनस वन पर इसका वैल्यू चूँकि वन आ जा रहा है तो यहाँ पर ये खाली रहेगा, है ना, हाँ बिल्कुल ये खाली रहेगा यहाँ पर माइनस वन पर, ठीक है। और फिर यहाँ से जो है इस तरह से जाएगा, फिर यहाँ पर ये खाली रहेगा, इस तरह से जाना है इसको, फिर यहाँ तक ये जाएगा, यहाँ पर ये खाली रहेगा और ये यहाँ पर इस तरह से मैच होगा, ठीक है। डॉटेड लाइन से हमेशा इसको मिलाना है, ठीक है। तो यानी कि ये फंक्शन जो है वो कुछ इस तरह से हमको देखने को मिल जाता है। इस फंक्शन का जो मेरा ग्राफ है वो कुछ हमको इस तरह से देखने को यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो चलिए इसको नोट कीजिए। सबसे पहला काम होगा यहाँ पर आपका, हम लोग इसको नेगेटिव में अगर वैल्यू कर ले रहे हैं तो इसका ग्राफ जो है इस तरह से मेरा प्रोड्यूस हो जाएगा, ठीक है। चलिए चलिए आप ये सब तो आप समझ पाए ना कि यहाँ पर ये कैसे हुआ नहीं हुआ, ठीक है। ये जीरो से अगर थोड़ा सा अगर हम लोग बड़ा वैल्यू कर हम लोग देखते हैं, ठीक है, जैसे कि 0.8, तो उसका भी वैल्यू जो है वो जीरो ही आ जाता है। तो चूँकि वाई का वैल्यू कहीं नहीं जाएगा, यहीं पर रह जाएगा, ठीक है। तो इसलिए ठीक है, तो चलिए इसको नोट करिए। और हाँ, और चूँकि ये भी एक देखिए आप सीढ़ी नुमा के तरह ही है, इसको भी हम लोग जो है स्टेप फंक्शन ही कह सकते हैं, स्टेप फंक्शन इसको भी हम लोग कहते हैं, क्योंकि इस ये भी जो है एक इसका ग्राफ कैसे होता है तो स्टेप के जैसे होता है, इसलिए इसको हम लोग स्टेप फंक्शन भी कह सकते हैं। चलिए नोट कीजिए, चलिए नोट हो गया है।
चलिए इसके बाद जो हम लोग देखने वाले हैं 11 नंबर फंक्शन, वो होगा एक्सपोनेंशियल फंक्शन। एक्सपो, ठीक है, exponential function, my god, exponential function. आप देखिए यहाँ पर एक वर्ड है एक्सपोनेंट। एक्सपोनेंट का मतलब आप समझते हैं पावर, ठीक है, एक्सपोनेंट का मतलब ही हो गया पावर, ठीक है, जैसे कि, आ, two to the power x, तो यहाँ पर इस एक्स को हम लोग कहते हैं बेसिकली, यहाँ पर इस एक्स को हम लोग कहते हैं exponent. Two to the power यहाँ पर जैसे क्यूब हो गया, तो इस थ्री को हम लोग कहते हैं एक्सपोनेंट, ठीक है, इस थ्री को हम लोग क्या कहते हैं, एक्सपोनेंट। और उसी तरह से यहाँ पर, अ, कुछ भी जैसे कि a to the power x हो गया, तो इस एक्स को हम लोग क्या कहते हैं, एक्सपोनेंट, ठीक है, इस एक्स को हम लोग क्या कहते हैं, एक्सपोनेंट। तो यानी कि बहुत सारे एग्जाम्पल से मैंने आपको बताया कि जो पावर रहता है वहाँ पर उस पावर को ही कहते हैं हम लोग एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट कह सकते हैं, पावर कह सकते हैं आप उसको, ठीक है। तो एक्सपोनेंट फंक्शन होते क्या हैं, तो सबसे पहले आ, इसको हम लोग पहले जो है ना वो डिफाइन कर लेते हैं कि एक्सपोनेंट फंक्शन जो है वो होता क्या है, ठीक है। If a is greater than zero, a जो है वो जीरो से बड़ा होना चाहिए, यानी कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन कहते किसको है, तो इसको f x is equal to a to the power x को, f x is equal to a to the power x को। अब कह रहा है कि जो ए है वो जीरो से बड़ा होना चाहिए, चूंकि वो जीरो पर डिफाइंड इसलिए नहीं है क्योंकि जीरो पर हम यहाँ पर कोई भी वैल्यू क्यों ना रख दें, जीरो पर आप चाहे तो जीरो रख दीजिए या वन रख दीजिए या टू रख दीजिए, हंड्रेड, थाउजेंड, करोड़, कुछ भी लाख रख दीजिए, तो कुछ भी रखने के बाद यहाँ पर इसका वैल्यू जो है वो हमेशा जीरो ही आएगा। इसीलिए अगर ए अगर जीरो हो गया तो उस जीरो पर बेसिकली ये म-, जो फंक्शन है वो डिफाइंड नहीं है, ठीक है। तो ए जो है वो जीरो से बड़ा होना चाहिए, और कहा गया कि ए जो है वो वन के इक्वल टू भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर ए अगर वन हो गया तो वन पर पावर आप कितनों भी डाल दीजिए वो हमेशा वन ही होना है, ठीक है। जैसे कि जीरो पर पावर आप कुछ भी डाल दीजिए वो हमेशा जीरो ही होना है, उसी प्रकार से आप यहाँ पर अगर वन पर पावर अगर आप टू डाल सकते हैं, हंड्रेड डाल सकते हैं, टू थाउजेंड डाल सकते हैं, लेकिन उसका वैल्यू जो है वो नहीं बदलने वाला है, वो केवल वन ही रहने वाला है, ठीक है। तो वहाँ से इस फंक्शन के बारे में हमको कुछ पता लगने वाला है नहीं कि यहाँ पर इसका पावर कितना रखा गया, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यानी कि जीरो भी नहीं रहेगा, वन भी नहीं रहेगा, यानी कि ये टू रहेगा, यानी कि ये टू रहेगा। जरूरी नहीं है मेरे भाई ये जीरो नहीं होगा, ये कहा गया, जीरो से बड़ा होगा, और ये वन भी नहीं होगा, ये कहा गया, लेकिन बीच में इसका वैल्यू तो कुछ भी हो सकता है ना। जैसे यहाँ पर जो है ना ये जीरो पॉइंट फाइव पर ये डिफाइंड है, जीरो पॉइंट फाइव पे जो है पावर आप कुछ भी डाल दीजिए तो उसका जवाब आपको मिलेगा जीरो पॉइंट टू फाइव होगा, जीरो पॉइंट टू फाइव होगा, ठीक है। तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि वो जीरो पर डिफाइंड नहीं है और वो वन पर डिफाइंड नहीं है, और वो जीरो और वन के बीच में जितने भी नंबर आ गए उस पर वो डिफाइंड है। वो जीरो से बड़ा होना चाहिए और वन के इक्वल टू नहीं होना चाहिए, then the function is defined, then the function is defined by, कैसे डिफाइंड किया गया है तो f x is equal to a to the power x for all x belongs to real number, और जितने भी एक्स होंगे वो कहाँ पर बिलोंग्स करेगा मेरा, रियल नंबर में, ठीक है। एक्स जो है वो क्या है मेरा, रियल नंबर में है, ठीक है। एक्स हम कुछ भी डाल सकते हैं, वन डाल सकते हैं, माइनस वन डाल सकते हैं, टू डाल सकते हैं, माइनस टू, सब जितना भी आपका दिल में और दिमाग में आ जाए वो जितना भी एक्स का वैल्यू पॉसिबल हो सकता है वो आप यहाँ पर इसको डाल सकते हैं। लेकिन कंडीशन यहाँ एक्स का नहीं, कंडीशन जो है यहाँ पर ए का दिया गया है कि ए जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो से बड़ा होना चाहिए, और ए वन के इक्वल टू भी नहीं होना चाहिए, लेकिन वो जीरो और वन के बीच में तो वो हो ही सकता है, इसमें कोई नाराजगी नहीं है, ठीक है। और फिर एक से बड़ा तो फिर मेरा वन पॉइंट फाइव हो सकता है, टू हो सकता है, टू पॉइंट फाइव हो सकता है, टू पॉइंट टू हो सकता है, टू पॉइंट नाइन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, यानी कि ए का वैल्यू, ठीक है। बस जीरो से बड़ा होना चाहिए और वो एक के इक्वल टू नहीं होना चाहिए, तब ये फंक्शन जो है इस तरह से रिफाइंड है, और इस फंक्शन को ही हम कहते हैं एक्सपोनेंशियल फंक्शन, एक्सपोनेंशियल और फंक्शन, एक्सपोनेंशियल फंक्शन हम इसी को कहते हैं, ठीक है। अगर यहाँ से अगर आप इसका डोमेन या रेंज अगर देखने का कोशिश करें तो आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ से अगर इस फंक्शन का अगर हम लोग डोमेन को अगर देखें कि डोमेन ऑफ फंक्शन क्या होगा, तो देखिए डोमेन मतलब कि एक्स, यानी कि हम एक्स में क्या डाल सकते हैं, ठीक है, हम यहाँ पर इस एक्स में क्या डाल सकते हैं, ठीक है। तो आपका जो जवाब होगा वो होगा कि सर कुछ भी डाल सकते हैं हम एक्स के जगह में, कुछ भी, वन डाल सकते हैं, टू डाल सकते हैं, हंड्रेड डाल सकते हैं, हम माइनस में डाल सकते हैं। तो यानी कि मेरा मन, मेरा मन करेगा कि हम यहाँ पर इस एक्स का मान जो है वो क्या रखेंगे, ठीक है। तो यानी कि इसका डोमेन जो है वो पूरा का पूरा क्या हो जाएगा मेरा, रियल नंबर हो जाएगा। और अगर यहाँ से इसका अगर रेंज के बारे में अगर हम लोग देखें कि इसका रेंज क्या होगा, तो देखिए इसका रेंज थोड़ा सा जो है, पहले मैं इसको रब करूं फिर मैं इसको समझाऊं आपको रेंज, ठीक है। इसका रेंज कैसे हो सकता है, जैसे कि आ, आप कह सकते हो ठीक है, कि ए पर पावर अगर हम स्क्वायर डाल देते हैं तो इसका वैल्यू जो है इतना मिलता है, इसका वैल्यू इतना मिलता है। इसका मतलब ये हुआ कि ए के जगह में जो है वो हम 0.5 रखे होंगे, ए के जगह में हम 0.5 रखे होंगे तभी तो हमको वो वैल्यू मिला, ठीक है। कितना मिला, 0.25, ठीक है। तो यानी कि ये वैल्यू रखने पे हमको जो रेंज मिला, हमको जो आउटपुट मिला वो मेरा 0.25 मिला है, 0.25 मिला है, ठीक है। ये देखिए, अगर मैं इसको नंबर लाइन में अगर आपको समझाऊं तो ये मेरा नंबर लाइन है, ये 0 है, ये 1 है और ये 2 है, ये इधर माइनस वन है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम वैल्यू जो रख रहे हैं वो हम 0 के इक्वल टू में नहीं रख रहे हैं, वो 0 से बड़ा है। 0.5 जो हम रखे हैं यहाँ पर वैल्यू ए का, वो बिल्कुल 0.5 से, 0 से वो बड़ा है 0.5, और वो वैल्यू जो है वो यहाँ पर आएगी, ठीक है, वो वैल्यू जो है वो यहाँ पर आएगी। और 0.25 जो आया है वो भी 0 के इक्वल टू नहीं है, वो भी क्या है, 0 से एकदम बड़ा है, ठीक है। यहाँ पे 0 से वो क्या है, बड़ा है। यानी कि अगर हम यहाँ पर और अगर इसको अगर छोटा अगर रखते चलें, जैसे कि 0.3 रखें और इसका अगर हम लोग अगर स्क्वायर करेंगे या क्यूब करेंगे जो भी होगा, तो यहाँ पर इसका जो वैल्यू होगा वो 0.9 आएगा मेरा, ठीक है। अरे ठीक तो किया मैंने, नहीं ये तो मैंने गलत कर दिया, 0.09 होगा, ठीक है, 0.09 होगा। यानी कि 0.3 रखने पर जो है इसका वैल्यू 0 के तरफ और ज़्यादा जो है ना ये सट गया, ठीक है, 0 के और भी ज़्यादा ये करीब हो गया। लेकिन मेरे भाई ये 0 पर तब होगा जब इसका वैल्यू 0 रखेंगे और 0 का स्क्वायर करेंगे, तभी इसका वैल्यू जो है ये क्या होगा मेरा 0 होगा। लेकिन इस पर तो मेरा फंक्शन अनडिफाइंड है, हमको तो यहाँ पर फंक्शन में ये आ, कंडीशन को दिया गया है कि ए जो है वो हमेशा 0 से बड़ा होना चाहिए, तो हम 0 तो हम रख नहीं सकते, यानी कि 0 से थोड़ा सा बड़ा, यानी कि 0.1 भी अगर हम रखते हैं और अगर इसका हम एक्सपोनेंट करते हैं तो ये जो है ये मेरा 0.01 आ जाता है। लेकिन जो मेरा ये जो आउटपुट है ये मेरा 0 में चिपकता नहीं है, 0 से थोड़ा सा जो है ना वो उधर ही रह जाता है, यानी कि ये मेरा 0 में जो है ना वो चिपकेगा नहीं, तो 0 के तरफ जो है वो ओपन इंटरवल रहेगा, ठीक है, चूंकि ये 0 तरफ चिपका नहीं। और ये कहाँ तक जा सकता है, इन्फिनिटी, ये कहीं तक भी जा सकता है मेरे भाई, ठीक है। चूंकि हम 5 का स्क्वायर करें तो वो 25 होगा, अगर हम 5 का क्यूब कर दें तो 125 होगा, और भी इस तरह से अगर हम 6 का क्यूब कर दें तो वो और ज़्यादा बड़ा वैल्यू हमको मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है ना हम लोग देख सकते हैं कि इसका रेंज जो है वो 0 टू इन्फिनिटी होगा, 0 टू इन्फिनिटी होगा। प्लीज़ नोट इट। चलिए नोट हो गया तो हम लोग इसके ग्राफ के ओर चलें, लेकिन उससे पहले मैं ये सब पहले मैं रब कर दूं।
देखिए अगर इसका एग्जाम्पल अगर हम लोग देखें तो देखिए सबसे पहले हम लोग function two to the power x का ग्राफ प्लॉट करते हैं। Two to the power x का ग्राफ प्लॉट करेंगे और फिर उसी ग्राफ में हम लोग f x is equal to, मैं इसको जरा सा नीचे मेंशन कर देता हूँ इस ग्राफ को, फिर उसी ग्राफ में हम लोग f x is equal to ये करते हैं हम लोग three to the power x, ठीक है, two to the power x और three to the power x का हम लोग यहाँ पर इसका ग्राफ प्लॉट करेंगे। तो सबसे पहले जो है आपको पता ही है कोऑर्डिनेट को हम लोग फाइंड करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो है हम इसके कोऑर्डिनेट को फाइंड करेंगे और फिर देखेंगे। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर हम x चूँकि कुछ भी डाल सकते हैं, हमने ये देखा कि इसका जो फंक्शन का जो डोमेन है वो क्या है, पूरा का पूरा मेरा r है यहाँ पर, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर अगर हमने जीरो डाल दिया तो two to the power zero means one, two to the power zero means one हो गया यहाँ पर ये, ठीक है। यानी कि हम जैसे ही जीरो डालें तो वो वन आ गया। अगर हम लोग यहाँ पर अगर वन डालते हैं तो two to the power one यानी कि टू आ गया। अगर टू डाल डालते हैं तो टू डालने के बाद ये जो है ये फोर आ जाता है। और अगर हम लोग यहाँ पर अगर माइनस वन डालते हैं तो फिर ये वन बाई टू आ जाएगा। माइनस टू डालते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि two to the power minus two, तो यानी कि इसको पॉजिटिव करना है तो वन पे टू दी पावर इतना करना पड़ेगा, यानी कि ये वन बाय फोर आना है तो ये वन बाय फोर आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। वन रखे तो वन बाय टू आया, अगर हमने इसको अगर टू रखा तो ये वन बाय फोर आया। उसी तरह से अगर हम लोग यहाँ पर इस पर अगर थ्री रखेंगे दैट इज माइनस थ्री, तो ये आ, आ जाएगा वन बाय एट, ठीक है। टू का क्यूब एट होता है तो ये वन बाय एट आ जाना है, ठीक है। अब इस चीज़ को पकड़ करके जो है हमको क्या करना है, इसका ग्राफ को अब प्लॉट करना है। इसके ग्राफ को हमको क्या करना है, प्लॉट करना है। तो चलिए देखते हैं कि इसका ग्राफ जो है वो किस तरह से मेरे सामने में निकल करके आता है। सबसे पहला बात जो होगा मेरा, तो सभी जानते हैं कि सबसे पहले जो है वो x axis and y axis को हम लोग ड्रॉ करते हैं।
इधर एक्स एक्सिस, यहाँ एक्स डैश, ये वाई और ये वाई डैश एक्सिस, ठीक है। तो ये हो गया पूरा वाई एक्सिस, ये हो गया पूरा एक्स एक्सिस, और नंबरिंग भी हम लोग बिल्कुल करेंगे यहाँ पर। वन हो गया, टू हो गया, three, four, five, six, seven, one, two, three, four, five, six, seven और eight, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight हो गया, ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, minus one, minus two, minus three, minus four हो गया, ये माइनस फाइव हो गया, ये माइनस सिक्स हो गया, ठीक है। अब देखिए अगर हमने जीरो रखा x का वैल्यू तो हमको y का वैल्यू जो है वो मेरा मेरा यहाँ पर क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है। तो x का वैल्यू जीरो रहा तो हमको y का वैल्यू जो है वो हमको वन मिला यहाँ पर, ठीक है। अगर मैंने वन रखा तो ये हमको टू मिला, अगर मैंने वन रखा तो ये हमको टू मिला, ठीक है। अगर मैंने टू रखा तो हमको फोर मिला, अगर मैंने टू रखा तो फिर हमको जो है वो वैल्यू क्या मिलता है, फोर मिलता है मेरे भाई। अगर हमने थ्री रखा, थ्री तो मैंने रखा ही नहीं है, चलिए थ्री को भी जरा सा रख लेते हैं, फिर देखते हैं क्या आता है रिजल्ट। अगर थ्री रखूँगा तो ये एट आएगा, यानी कि अगर थ्री रखेंगे तो ये मेरा आ, यहाँ पर ये एट आ रहा है, ठीक है। अब देखिए माइनस वन रखेंगे तो ये मेरा वन पॉइंट टू आ रहा है। अगर हम लोग ये माइनस वन रखते हैं एक्स का वैल्यू तो ये वन पॉइंट टू यानी कि जीरो पॉइंट फाइव आ रहा है, यानी कि ये जो है ये मेरा यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, इस पॉइंट पे आ रहा है। उसी तरह से अगर हम लोग माइनस टू रखते हैं तो ये वन बटा फोर आता है, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव, मतलब कि इससे भी आधा, यानी कि ये जो है ये यहाँ आना है। और अगर माइनस थ्री रखते हैं तो minus sorry one by eight आ रहा है, यानी कि ये जो है ना और भी ज़्यादा जो है ना ये एकदम क्लोज आएगा, अगर माइनस थ्री के और भी ज़्यादा ये क्या आएगा स्टूडेंट, क्लोज आएगा, ये जो है इसका पॉइंट जो है वो कुछ यहाँ पर आएगा। तो यहाँ से आप इसका जो है ग्राफ को खूब अच्छे से देख सकते हैं कि इसका जो ग्राफ है वो इस तरह से मूव कर रहा है, आप देख सकते हैं इस तरह से इसका ग्राफ जो है वो यहाँ पर ये मूव कर रहा है, ठीक है। इस तरह से इसका ग्राफ जो है वो इस तरह से मूव कर गया। और आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि ये जो लाइन है मैंने यहाँ पर इसको इस तरह से लाया है, ये कभी इसमें ना सटेगा नहीं, यानी कि ये जो ग्राफ का जो ये वाला जो मेरा लाइन है, ये वाला पॉइंट, ठीक है, ध्यान से कि ये वाला जो लाइन इधर जो आया है ये एक्स एक्सिस में जो है ना कभी सटेगा नहीं, ठीक है, ये एक्स एक्सिस में कभी सटेगा नहीं। एक्स एक्सिस में ये कब सटेगा, जबकि y का वैल्यू जो है वो जीरो आ जाए, और y का वैल्यू चूंकि मेरा जीरो कभी आएगा नहीं, मेरा रेंज जो है वो कभी जीरो आएगा नहीं। हमने ये देखा कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन का जो रेंज होता है वो जीरो नहीं आता है, वो जीरो से हमेशा बड़ा ही रहता है, ये हमने देखा, ठीक है। और इसका रेंज जो है वो जीरो कभी आना नहीं है, जिस कारण से कि जो ये वाला है ना ये इसी तरह से और ज़्यादा चिपकते चिपकते, ठीक है, ये चिपकने का कोशिश करेगा लेकिन ये चिपकेगा नहीं, ये चिपकने का जो है कोशिश करेगा लेकिन ये इसमें इसको इसको टच नहीं करा दीजिएगा, ये थोड़ा सा जो है ना ऐसे ही रहेगा, ठीक है। मैं इसको समझाऊं अगर तो ये जो है ना थोड़ा एकदम इतना सा रहेगा, ऐसे रहेगा एक्स एक्सिस पर, लेकिन ये ऐसे ही रहेगा, इसकी ऐसे नहीं बैठेगा ये। अगर ये ऐसे अगर बैठ गया तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे बैठने का ये मतलब हो गया कि y का वैल्यू जो है ना वो जीरो हो गया, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि x का वैल्यू माइनस फाइव रहा तो y का वैल्यू जीरो हो गया, तभी तो ये पॉइंट यहाँ पर इस तरह से आएगा, और अगर ये पॉइंट यहाँ पर आएगा तो ये लाइन फिर इसमें सट जाएगा। लेकिन ऐसा क्या कभी होगा? क्योंकि इसका जो रेंज है वो हमेशा जीरो नहीं होता है, वो कभी जीरो नहीं होगा, वो जीरो से हमेशा बड़ा ही रहेगा, वो zero point zero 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 one क्यों ना रहे, ठीक है, वो zero point zero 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 one क्यों ना रहे, लेकिन वो जीरो में कभी नहीं आएगा उसका रेंज। और हेंस ये जो लाइन है मेरा, ये जो ग्राफ है, ये इसमें सटेगा नहीं कभी, ठीक है, ये कभी इसमें चिपकेगा नहीं, ये जो है थोड़ा सा दूर ही रहेगा इस तरह से, ठीक है, थोड़ा सा जो है इससे हट करके ही रहेगा। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। इसके बाद उसी तरह थ्री एक्स है, तो थ्री एक्स का अगर हम लोग अगर ग्राफ अगर देखें तो ये भी जो है ना देखना बहुत मुश्किल नहीं होगा। चलिए इसको आप लोग प्लॉट करिए, लेकिन हाँ वीडियो को पॉज करके देखिए। अगर हम लोग यहाँ पर अगर जीरो रखते हैं तो ये वन देता है, ठीक है। अगर हम लोग जीरो रखते हैं एक्स का वैल्यू तो ये हमको वन देता है, और अगर हम लोग यहाँ पर अगर वन रखते हैं तो ये हमको थ्री देगा। अगर हम लोग यहाँ पर टू रखेंगे तो थ्री का स्क्वायर चूंकि नाइन होता है, ये हमको नाइन देगा, ठीक है। उसी तरह से अगर हम लोग माइनस वन रखते हैं तो माइनस वन पर क्या होगा, ये वन बाय थ्री हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, वन बाय थ्री हो जाएगा। माइनस टू पर ये जो है वन बाय नाइन हो जाएगा। उसी तरह से जो है माइनस थ्री पर ये जो है वन बाय ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, थ्री पर जो है वो वन बाय ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ये सॉरी ये क्या होना है थ्री पर तो थ्री का क्यूब होगा यानी कि ट्वेंटी सेवन होगा, ठीक है। और इसी तरह से ये जो है ना बढ़ता ही जाएगा, इसी तरह से ये जो है ना ये बढ़ता ही जाएगा, ठीक है। और इसको आप देखेंगे तो ये जीरो पर जो है ना ये वन हुआ, हम लोग उसी ग्राफ में देखेंगे, ठीक है, उसी ग्राफ में हम लोग इसको देखेंगे, इसको भी। ये क्या है मेरा कि जीरो पर जो है वो वन है, यानी कि जीरो पर जो है ये क्या है मेरा वन है, यानी कि यहीं पर है, इसी पॉइंट पर है, ठीक है। वन पर जो है ये थ्री है, वन पर जो है ये कहाँ चला गया, थ्री के पास चला गया। इसके बाद टू पर जो है ये नाइन के पास चला गया है। अब सपोज करिए कि यहाँ पर अगर ये ना रहे, इसको जरा सा और जरा सा इसको जो है ना बड़ा कर देते हैं, फिर आपको समझने में दिक्कत नहीं आएगी। बट कहाँ तक करेंगे यार, ट्वेंटी सेवन तक है ये, ये यहाँ पर नाइन हो गया, ये हो गया मेरा यहाँ पर ये वाई एक्सिस, ठीक है। तो ये जो है थ्री, टू पर जो है ये नाइन चला गया, ये टू पर जो है यहाँ से ये नाइन चला गया है, ठीक है। और अगर देखें अगर थ्री पर, तो थ्री पर जो है ना और ज़्यादा ये जो है ट्वेंटी सेवन चला गया है, और बाहर, उससे और बाहर, ठीक है, ये ट्वेंटी सेवन चला गया है, ठीक है। और अगर माइनस वन पर देखें तो ये वन बाय थ्री है, तो वन बाय थ्री का अगर हम लोग फ्रैक्शन अगर करेंगे स्टूडेंट तो ये कितना होगा, यानी कि थ्री से वन को डिवाइड देना, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री नाइन, फिर वन जीरो थ्री, यानी कि ये जो है ये जीरो पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है, जीरो पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है। और आप लोग यहाँ से जो है देख सकते हैं कि इसका जो वैल्यू होगा बेसिकली वो कहाँ होगा, जीरो पॉइंट थ्री थ्री जो है बहुत ही ज़्यादा करीब होगा, वन ये होगा माइनस वन पर zero point three three, यानी माइनस वन यहाँ है, और ये जीरो पॉइंट फाइव से भी छोटा यहाँ पर होगा, माइनस जीरो पॉइंट थ्री थ्री यहाँ पर होगा, ठीक है। उसी तरह से हम लोग इसको देखेंगे तो वन बाय नाइन ये एकदम इस पॉइंट पर होना है, ठीक है, सटने सटने को होगा लेकिन ये सटेगा नहीं, याद रखिएगा। और फिर जो है आप लोग यहाँ से देख सकते हैं कि इसका ग्राफ जो है ये बहुत ही कर्व्ड लाइन में इस तरह से जो है ना ये मूव करते रहेगा, इस तरह से इसका ग्राफ जो है ये मूव करते रहेगा। और ये भी जो है इधर सटेगा नहीं, इस तरह से ये भी जो है लाइन ये इधर मूव करते रहेगा, ठीक है। मेरे ख्याल से कि वीडियो में उतना क्लियर तो नहीं आ रहा होगा आपको कि ये यहाँ पर सट रहा है या नहीं, ठीक है, लेकिन अगर आप लोग रियली देखें तो यहाँ पर ये नहीं सट रहा है, ठीक है। इसको मैंने थोड़ा सा जो है ना ऊपर ही रखा है, यानी कि एक्स एक्सिस से हमेशा जो है ये थोड़ा सा देखिए आप यहाँ पर ये ऊपर ही है, थोड़ा सा अगर दिख रहा होगा तो वाइट वाइट, ठीक है, तो ये थोड़ा सा जो है वो ऊपर ही है, सटेगा नहीं ये कभी, ठीक है। तो इसका ग्राफ जो है वो इस तरह से हो गया। तो ये रहा टू एक्सिस का graph, two to the power x का ग्राफ ब्लू वाला लाइन, और थ्री टू द पावर एक्स का ग्राफ रहा ये ब्लैक वाला लाइन, ठीक है। तो इसको आप देख करके आप समझ सकते हैं। अगर फोर टू द पावर अगर एक्स रहा तो ये जो है इसमें और ज़्यादा करीब हो जाएगा और इस तरह से आ करके इसमें और ज़्यादा जो है सटने का प्रयास करेगा, लेकिन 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 सटेगा नहीं, ठीक है।
चलिए इसको नोट कीजिए। यस, ये जो है ये है मेरा graph f x is equal to two to the power x का, और ये है graph f x is equal to three to the power x का ग्राफ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो है एक वैल्यू आती है मेरा ई, ठीक है, स्मॉल ई। स्मॉल ई का वैल्यू होता है one point one factorial plus one by two factorial. ये मैंने क्या, ये मैं क्या लिख रहा हूँ, उल्टा आई जो मैंने लिखा यहाँ पर, ये बेसिकली क्या है आपके दिमाग में यहाँ पर आता होगा, तो ये कुछ नहीं है, इसे डरना नहीं है बेसिकली यहाँ पर, ठीक है। ये जो मैंने, मैंने इसको फैक्टोरियल लिखा है और इसको हम लोग पढ़ते कैसे हैं, इसी को हम लोग कहते हैं फैक्टोरियल, फैक्टोरियल, ठीक है, इसको फैक्टोरियल हम लोग पढ़ते हैं। और ये जो है आपके 11th class में ही, ठीक है, यहीं पर आपको देखने को मिलेगा चैप्टर 5 में, ठीक है। तो वहाँ और भी ज़्यादा डिटेल से हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन वो डिटेल से चर्चा करने के पहले चूँकि यहाँ पर ये एक सिंबल आता है ई, इसके बारे में थोड़ा सा समझ लें, ठीक है। फिर उसी तरह से यहाँ पर जो है ये होगा वन बाय थ्री फैक्टोरियल, और ये जो है ना इस तरह से चलता ही जाएगा, ठीक है। तो ये जो ई है ना, ये इसका वैल्यू जो है ये इतना होता है, और यहाँ से हम लोग कह सकते हैं कि ई जो है ना, e is an irrational number, ये क्या है, एक इरेशनल नंबर है। और ये ई का जो मेरा वैल्यू है ना वो मेरा 2 से 3 के बीच में रहता है। जो ई का जो वैल्यू है वो मेरा 2 से 3 के बीच में रहता है, ठीक है। ये मेरा 2 से बड़ा और 3 से छोटा रहता है वैल्यू, 2 और 3 के बीच में इस तरह से रहता है, ठीक है। तो ई का वैल्यू जो है वो 2 से बड़ा और 3 से छोटा वैल्यू इस तरह से हमको देखने को मिलता है। और ई मेरा है क्या, तो नथिंग बट एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। ये एक क्या है, एक इरेशनल नंबर है, और इसका जो वैल्यू होता है वो बेसिकली ये होता है, इसका value e is equal to one by one plus one by one factorial, two by two factorial. तो फैक्टोरियल का मीनिंग क्या है, जैसे कि 2 फैक्टोरियल है उसका मतलब हुआ 1 इंटू टू, अगर 3 फैक्टोरियल है तो उसका मतलब हुआ 1 इंटू टू इंटू थ्री, अगर 4 फैक्टोरियल है उसका मतलब हुआ 1 into two into three into four तक, ठीक है। वो जहाँ तक वो फैक्टोरियल रहेगा वहाँ तक हम उसको जो है मल्टीप्लाई कर देते हैं, वही हुआ फैक्टोरियल, ठीक है। तो चलिए इसको भी आप जो है नोट कर लीजिए, कर लिए। तो अब यहाँ से जो है आप देख सकते हैं चूँकि ये ई का जो वैल्यू है वो, वो 2 और 3 के बीच में है, ठीक है, वो 2 और 3 के बीच में है, तो ग्राफ में भी जो है ना उसका वैल्यू जो है, उसका जो ग्राफ है वो भी इस तरह से इसका बीच में ही रहेगा, इस तरह से, इस तरह से जो है इसका वैल्यू भी इसके बीच में ही रहने वाला है, इस तरह से, ठीक है, इसके बीच में ही ये वैल्यू जो है ना ये रहने वाला है, ठीक है। तो ये वाला जो ग्राफ होगा मेरा, ये वाला ग्राफ होगा e to the power x, ठीक है, ये किसका ग्राफ होगा, e to the power x का ग्राफ होगा, ठीक है। तो जो ये ई है एक्सपोनेंशियल जो है इसका ग्राफ टू और थ्री के बीच में होता है, है ना, और ई का जो वैल्यू है वो इस तरह से रहता है और ये रिटर्न में, और इसका टू से लेकर के थ्री तक ही इसका एक वैल्यू इसके बीच में रहता है हमेशा। ये चूँकि एक इरेशनल नंबर है तो इसके वैल्यू को ठीक ठीक पता लगाना भी मुश्किल होगा। इरेशनल नंबर है तो ये तो चलता ही जाएगा जहाँ तक जा सकता है, इसका मर्जी। तो चलिए इसको नोट कीजिए सबसे पहले, इसके बाद जो है चलिए इसको नोट कर लिए हैं, ठीक है, बहुत अच्छी बात। देखिए अगर टू एक्स का अगर हमने ग्राफ किया तो ये ग्राफ जो है इस तरह से हुआ, ठीक है, ये ग्राफ जो है वो इस तरह से हुआ, ठीक है। थ्री एक्स का भी किया तो वो कुछ कुछ इसी तरह से हमको देखने को मिला। अच्छा, अगर ये two to the power x ना हो करके, ठीक है, ये ग्राफ अगर one by two to the power whole x अगर ये रहता, ये अगर फंक्शन रहता one by two to the power x, तब इसका ग्राफ कैसे होता? तब जो इसका ग्राफ है वो हो जाता इस तरह से, ठीक है, वो हो जाता मेरा इस तरह से, ठीक है। चूंकि ये उल्टा हो गया, चूंकि यही जो है मेरा रेसिप्रोकल हो गया है, तो फिर ये उल्टा होगा तो फिर ये वाला इधर आ जाएगा और ये वाला चीज़ उधर चला जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा इशू नहीं है बेसिकली, इसको भी आप जो है करके देख सकते हैं। One by two to the power x ले सकते हैं और पावर यहाँ पर आप जीरो डाल दीजिए, वन डाल दीजिए, और फिर जो वाई का जो वैल्यू आ रहा है उसको यहाँ पे इस तरह से लिख दीजिए क्वाड ये करके एक्स और वाई का वैल्यू, और फिर कोऑर्डिनेट लिखने के बाद जो है आप इसको प्लॉट कर सकते हैं। आप देखिएगा इसका ग्राफ जो है कुछ इस तरह से आना आ, ये आएगा, ठीक है। तो इस तरह का जो ग्राफ होगा वो क्या आएगा, f x is equal to one by two to the power x, one by three to the power x, सबका ग्राफ जो है इस तरह से होगा। और इस तरह से जो ग्राफ होगा वो होगा two to the power x या three to the power x, इस तरह से होना है, ठीक है। तो चलिए इस video को जो है, इस क्लास को जो है बेसिकली यहीं पर हम लोग एंड करते हैं और फिर हम लोग मिलते हैं अगले क्लास में एक नई उम्मीद के साथ में। और इसके बाद जो होगा मेरा वो होगा लॉगरिथम फंक्शन, लेकिन लॉगरिथम फंक्शन को पढ़ने से पहले हम लोग पहले लॉग को पढ़ेंगे, ठीक है, कि लॉग क्या होता है और हर एक बेसिक कंसेप्ट को हम लोग लेंगे पहले लॉग का, और इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कि लॉगरिथम फंक्शन क्या होगा, ठीक है। लेकिन लॉगरिथम को समझने के लिए जो है एक्सपोनेंशियल फंक्शन के डेफिनेशन को और एक्सपोनेंशियल फंक्शन क्या होता था वो समझना जरूरी था, इसीलिए मैंने इसको पहले ही बता दिया। और इसके बाद अगले क्लास में जो हम लोग लॉग पढ़ेंगे और लॉग पढ़ने के बाद हम लोग लॉगरिथम फंक्शन को पर जाएंगे, ठीक है। और भी जो है लॉगरिथम फंक्शन के बाद जो है बहुत सारे फंक्शन हैं, ठीक है, product function, sum function, sum quotient, difference, और भी फंक्शन है, तो वहाँ हम लोग डिस्कस करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले क्लास में एक नई उम्मीद के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।
I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Mm. Time that we can.